नमस्कार, मैं हूं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। देश के गांव देहात में बसे लोगों को मजबूत बनाए बिना नए भारत का निर्माण संभव नहीं है। इसी संकल्प के साथ केंद्र सरकार swamitva yojana लेकर आई है। गांव में लोगों को अपने घर का मालिकाना हक मिले, घर के कानूनी दस्तावेज लोगों के पास हो, इसी मकसद से swamitva yojana के तहत संपत्ति कार्ड देने की व्यवस्था की गई है। बिहार वासियों के लिए खुशी की बात यह है कि बिहार में भी इस योजना की शुरुआत 24 अप्रैल यानी कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के दिन होने जा रही है। 24 अप्रैल को पीएम मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसे लॉन्च करेंगे। बिहार के सीएम नीतीश कुमार, पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी, भूमि एवं राजस्व मंत्री रामसूरत राय सहित कई आला अधिकारी की मौजूदगी में इसे बिहार में लॉन्च किया जाना है। यह योजना ग्रामीण भारत को आत्मनिर्भर बनाने के साथ ही बिहार के गांव वासियों के लिए कई क्षेत्रों में मददगार साबित होने वाला है। आज हम इस वीडियो में swamitva yojana की विशेषताओं के साथ ही इस योजना से मिलने वाले लाभ के बारे में भी जानेंगे। साथ ही हम यह भी बताएंगे कि इस योजना से आप किस प्रकार लाभ उठा सकते हैं। देश में swamitva yojana को 24 अप्रैल 2020 को पंचायती राज दिवस के दिन लॉन्च किया गया था। इसके तहत सबसे पहले बीते साल 2020 में 11 अक्टूबर को आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के 1 लाख लोगों को प्रॉपर्टी कार्ड्स उपलब्ध कराया गया था। वहीं अब बिहार में भी इस योजना की शुरुआत हो जाएगी, जिससे यहाँ भी ग्रामीणों को उनकी संपत्ति, घर या फिर जमीन के लिए property card मिलेगा। अब आइए विस्तार से जानते हैं इस योजना के बारे में। संपत्ति swamitva yojana के अंतर्गत बिहार के ग्रामीण क्षेत्रों में जितने भी लोगों के मकान या जमीन आते हैं, उन सब का भूमि सर्वे किया जाएगा। यह सर्वे वैज्ञानिक तरीके से ड्रोन की मदद से किया जाएगा, यानी कि ड्रोन के जरिए आपकी जमीन की मापी कर ली जाएगी। ड्रोन तकनीक और सी ओ आर एस की मदद से गांव के हर संपत्ति का एक डिजिटल नक्शा तैयार किया जाएगा और इसके साथ ही हर राजस्व ब्लॉक की सीमा भी तय की जाएगी। इसका मतलब है कि कौन सा घर कितने एरिया में है, यह ड्रोन तकनीक से आसानी से पता लग जाएगा। अब हम आपको इसके लाभ के बारे में बताते हैं। जिन लोगों की जमीन की मैपिंग हो जाएगी उन्हें एक संपत्ति कार्ड या फिर property card दिया जाएगा, जिसमें उनके जमीन से संबंधित सारी जानकारी उपलब्ध रहेगी। हर कार्ड में आधार कार्ड की तरह ही एक यूनिक नंबर होगा। इस कार्ड के बहुत सारे फायदे हैं। property card के बन जाने से आप बैंकों से लोन लेने की सुविधा भी आपको मिलेगी। वहीं हर panchayat के पास अपना खुद का जमीन का रिकॉर्ड भी रहेगा। इसका एक बड़ा लाभ यह होगा कि गांव में जमीन से जुड़े विवाद कम हो जाएंगे। इसके अन्य लाभों की बात करें तो गांव में विकास कार्यों के लिए कई योजना को चलाने में सरकार को मदद मिलेगी। वहीं संपत्ति के पक्के रिकॉर्ड उपलब्ध हो जाने से राजस्व संग्रह में भी इसका लाभ मिलेगा। तो यह थी बिहार में शुरू होने वाली संपत्ति swamitva yojana के बारे में जानकारी। बिहार ही नहीं पूरे देश में इसके तहत सरकार ने अगले 4 सालों में 6,20,000 गांव को कवर करने का लक्ष्य रखा है। इस काम के लिए राज्य में राजस्व विभाग को नोडल विभाग बनाया गया है। केंद्र सरकार की तरफ से गांव को यह सौगात मिलने वाली है। आज के इस वीडियो में इतना ही। बिहार से जुड़े अपडेट को देखते रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।